मैसी बस नाम ही काफी है फुटबॉल के दिवाने ही नहीं बच्चा बच्चा मैसी मैजिक को जानता है अर्जेंटीने के स्टार लियोनेल मैसी उन खिलाडियों में शामिल है जो हमेशा से एक कलब के साथ रहे ये वफादारी उने खास बनाती है फुटबॉल की ही तरह मैसी नेजी जिन्दगी में प्यार में डूबे हैं जैसे जजबात उनके फुटबॉल फिल्ड पर दिखते हैं वैसा ही इजहार प्यार के मैदान पर नज़र आता है बजबन में जिस से प्यार हुआ मैसी ने उसी से शादी की और फिर कभी किसी और लड़की का नाम उनके साथ नहीं जुड़ा ये खुश किसमत लड़की हैं एंटे नेलो रुकोजो एंटे नेलो रुकोजो किसी मॉडल से कम नहीं ये हैं मैसी के दिल की धड़कन एंटे नेलो की जलग एंटे नेलो मैसी के दोस्त लोकास के बहन थी मैसी बश्पन में लोकास के घर पर पहली बार एंटे नेलो से मिले थे उन्हें वो तब से ही पसंद करते थे ये हैं दोनों के बश्पन की तस्वीरे जहां दोनों एक ही फ्रेम में खैद हुए थे लेकिन इस प्रेम कहानी में बड़ा ट्विस्ट भी है मैसी को बश्पन में गंभीर बीमारी थी जिसके इलाज के लिए उनके परिवार के पास पैसे नहीं थे वहीं मैसी बश्पन में शांदार फुटबॉल खेलते थे ऐसे में बरसीलोना कलब ने उनकी मदद की इसके लिए मैसी को बरसीलोना जाना पड़ा यानि वो एंटेनलो से दूर हो गए कई साल बाद उनकी वापसी हुई तब उनकी मुलाकात हुई उनकी सौपन सुंदरी एंटेनलो से तब उन्होंने अपनी दिल की बात बताई और फिर शुरूआ डेट का सलसिला प्यार का सलसिला जो आज तक जारी है मैसी ने बहुत दिनों तक दुनिया की नजरों से इस कहानी को छुपा कर रखा कहीं किसी की नजर न लग जाए साल 2009 में एक टीवी शो में जब उनसे पूछा गया तब मैसी ने कहा यास एंड शी लिवस इन अर्जेंटीना यानि 2009 तक मैसी खुल कर अपनी प्रेम कहानी दुनिया को बताने लगे थे उसी के बाद एंटेनलो भी शिफ्ट होकर स्पेन आ गई और मैसी के साथ ही रहने लगी शादी से पहले मैसी एंटेनलो के साथ लिविन में रहते थे शादी से पहले ही उनके दोनों बेटों ने जन्म लिया मैसी ने अपनी प्रेमिका के गरवती होने के बाद भी काफी रोचक अंदास भी लोगों को बताई थी साल 2012 के एक मैच में उन्होंने हैट्रिक लगाई थी अपने गोल पर जब वो खुशी से जूम रहे थे तो अचानक फील में बॉल को अपनी टी-शिट के अंदा रख लिया मैसी का ये रूप देखकर सब हहरान रगए लेकिन बाद में समझ आया कि मैसी पापा बनने वाले हैं मैसी के करीबी कहते हैं मैसी आमतोर पर काफी शान और सौम में इंसान है लेकिन जब से उनकी जिन्दगी में एंटेनलों की एंट्री हुई है यही तो खोबसूरती है एक प्यारी सी लव स्टोरी की। प्यार आपको अंदर से बदल देता है, अंदर तक छूलेता है और जंदगी खोबसूरत बन जाती है। मैसी जब जब ठके हैं, हारे हैं, तब तब का एंटेनोलों ने अपने साथ से उनकी निराशा को हटाया है और उन्हें बनाया ऐसा स्टार जिसकी दुनिया दिवानी है।